आप सभी का हमारे बैंजु गुरु चैनल में स्वागत है फ्रेंड्स बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि बैंजु पे प्लेक्टरम कैसे चलाएं जैसा आप चलाते हो जैसा आप बजाते हो हमसे वैसा नहीं बचता है मैं आपको बताऊंगा कि बैंजु में यह प्लेक्टरम जो है इस्टाइगर इस्टो कैसे चलाना है वीडियो को इन तक आप देखेंगे तभी समझ पाएंगे आज का वीडियो बहुत ही इंटेस्टेट वीडियो है तो अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया ह है तो लाइक कर दें और जो साहब पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं आप भी अगर बैंजु सिखना चाहते हैं बजाते हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं प्लेक्टरम कैसे चलाना है यह बहुत हिट्स नागिन का दून है यह आपने सुना होगा इसको किस तरह से बजाना है ध्यान से दिखिएगा करते हैं प्लेक्टरम करें फटना है देखिए इसमें इस तरह से आपको प्लेक्ट्रम को चलाना है कहीं पे हमारा प्लेक्ट्रम रुक नहीं रहा है किस तरह चलाना है अभी तो हमने बजा दिया लेकिन आपके पल्ले नहीं पड़ा होगा क्योंकि यह फार्ट चल रहा है तो आपको समझाने के लिए प्लेक्ट्रम का चलन और मैं सुलो कर रहा हूं आप ध्यान से देखेंगे जय के लिन्ड़ कि एन तरह करते हीं और सेखेंगे अभी आप देख रहे थे मैं जो प्लेक्ट्रम चला रहा था लेकिन अभी आपके पल्ले नहीं पड़ा होगा इसको मैं समझा देता हूँ कि कैसे चलाना है पलेक्ट्रम को किदर किदर चलाना है कितनी बार चलाना है ध्यान से देखिएगा अ कर दो हिए जो है अलेक्ट्रम पहले राइट फिर लेफ्ट्र फिर राइट फिर लेफ्ट इसको इस तरह से चलाना है कि गाने का जो आपका टेम्पू है जिस टेम्पू में अगर आप गाना बजाएंगे उसी हिसाब से इसको चलाना है और कहीं पर खास कर इस धुन में नागिन का जो धुन है इस धुन में कहीं पर आपको यह प्लेक्टरम है कहीं भी नहीं रोकना है कहीं भी नहीं रुकेगा यह कंटिनीव चलेगा दिखिएगा यह आपको इस तरह से चलाना है पहले इधर से यानि अपने तरफ खीचना है आगे से अपने तरफ खीचना है ऐसे उसके बाद फिर अपने तरफ से उस पार उस पार जाना है उसके बाद फिर उधर से अपने तरफ खीचना है इसके बाद फिर अपने और से उस तरफ स्वरमंडल की और तरफ आपको जाना इस तरह से यहां पर रुकना नहीं आपको यह चलते ही रहेगा कंटिनी चलते रहेगा हम देखिए इस प्लेक्टरम का जो चलन है इसका कहां कहां बेनिफिट आपको मिलेगा तो यहीं प्लेक्टरम का चलन जो है आपको नागिन सौंग में यूज करना है आप इसका पहले रियाज किजिए और वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके हमें दरुर बताएगा